आज मैं मैदा की नमक पारे बनाने जा रही हूँ तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले मैदा ले ली हूँ तो हमें मैदा ले लेना है। अब हम मोइन के लिए इसमें रिफाइंड डाल देंगे। तो तेल डाल देना है हमें भर के, बड़े चम्मच से एक चम्मच में डाल दी हूँ। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे तो आधी छोटी चम्मच में नमक ले ली हूँ तो नमक डाल देना है। अब आधी चम्मच हम अजवाइन ले लेंगे हाथ पे और रगड़ करके इसमें डाल देना है। तो हाथ पे हम रगड़ करके इसमें अजवाइन डाल देंगे। अब इसे मिक्स कर देना है सारी चीज़ों को। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मोइन अगर आप लोगों को कम लगे मिलाते टाइम में तो थोड़ा सा और भी डाल सकते हैं इसमें। तो मैं अच्छे से मिला करके ले ली हूँ तो मुट्ठी से बांध करके हम देख लेंगे। तो इतना मोइन हमें इसमें डालना है कि हम मुट्ठी से बांधे तो ये आसानी से बंध जाए। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा लगा लेंगे। तो ना ज़्यादा सॉफ्ट आटा लगाएँगे, ना हार्ड आटा लगाएँगे, मीडियम में आटा हमें लगा करके ले लेना है। तो एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम आटा लगा लेंगे। देखिए आटा मैं लगा ली हूँ तो इस तरह का हमें आटा लगा करके इसके लिए ले लेना है। अब इसके बड़े बड़े लोई हम बना लेंगे। तो चार बड़े लोई मैं बना ली हूँ। अब एक लोई हम इसमें से ले लेंगे और इसे गोल करके बेल लेना है। तो इस पर ना तो हम सूखी आटा डालेंगे, ना रिफाइन लगाएँगे इसमें, ऐसे ही हम बेल लेंगे बिना लगाए हुए। अगर आप लोगों को लगे कि ये चिपक रही है तो आप लोग थोड़ा सा इसमें बेलन में तेल लगा लीजिएगा। वैसे इस तरह से आटा लगाएँगे तो किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बड़ी सी हम रोटी जैसे बेल लेंगे। थोड़ी सी रोटी से हमें मोटा बेलना है। तो इतनी मोटी मैं बेल करके ले ली हूँ। तो इतनी मोटी हमें बेल लेना है। अब इसे हम काट लेंगे। तो लंबे लंबे बिल्कुल पतला पतला करके काट लेना है। मार्केट में ऐसे ही मिलती है बड़ी बड़ी सी।
अब हम बीच से इसे काट लेंगे तो दो तीन भाग में इसे काट लेना है ऐसे लंबे लंबे। अब इसे हम बीच से फोल्ड कर देंगे दोनों तरफ़ से पकड़ करके और इसे राउंड राउंड घुमा देना है। या आप ऐसे सीधे भी बना सकते हैं तो दोनों तरीके से आप लोग बना सकते हैं। ज़्यादा बड़ी लगे तो उसको काट लीजिएगा। ये मैं ऐसे ही रखूँगी लंबा लंबा। तो सारी ही पहले हम ऐसे ही बेल करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैं ये डिज़ाइन वाली थोड़ी सी राउंड राउंड घुमा करके बना ली हूँ और आधा ऐसे ही बिल्कुल प्लेन। तो दोनों तरीका मैं दिखा दी हूँ, आप लोगों को जो आसान लगे, जो सही लगे वो बना लीजिएगा। पहले सारी बना करके तैयार कर लेना है हमें। गैस पे एक कढ़ाई ले ली हूँ, इसमें मैं तलने के लिए तेल डाल दी हूँ। तो तेल अच्छे से गर्म करके ले लेना है। तेल गर्म हो चुकी है, अब हम इसमें डाल देंगे सारी नमक पारे डाल देना है। अब मीडियम फ्लेम हम कर देंगे गैस की और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे तलना है। गैस की फ्लेम हम लो नहीं रखेंगे, लो पे ये ज़्यादा ऑयली बन के तैयार हो जाएगी और हाई कर देंगे तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी, ऊपर से जल्दी ही लाल हो जाएगी। इसलिए हम मीडियम फ्लेम पे इसे बीच बीच में चलाते हुए पकाएँगे। तो एक बार कढ़ाई में जितनी जगह रहे उतना इसमें डाल देना है। अब इसे बीच बीच में हिलाते रहना है, ऊपर नीचे कर देना है ताकि चारों तरफ़ से ये अच्छे से क्रिस्पी बन के तैयार हो। तो देखिए बीच बीच में चलाते हुए मैं इसे पका ली हूँ। इसकी कलर चेंज हो गई है, हल्की सी ब्राउन हो चुकी है। तो बस इतना हमें इसे तल लेना है और इसे तल करके हम निकाल लेंगे। तो बहुत ही खास्ता ये बहुत ही क्रिस्पी मार्केट जैसे बिल्कुल नमक पारे बन के तैयार होगी। तो सारी निकाल लेना है अब हमें।
अब जो बची हुई है वो भी हम बारी बारी से डाल करके थोड़ा थोड़ा तल लेंगे। तो ये अगर एक साथ चिपक जाए तो किसी बात की टेंशन नहीं है कि तेल में जाने के बाद ये अच्छे से अलग हो जाएगी, सारी एक दूसरे से अलग हो जाएगी। तो इसे बीच बीच में बस हिलाते रहना है, ऊपर नीचे करते रहना है, चलाते हुए हम इसे पकाएंगे। तो देखिए ये वाली भी बन के तैयार हो गई है। तो ऐसे ही सारी नमक पारे बना करके हमें तैयार कर लेना है। तो सारी नमक पारे मैं बना करके तैयार कर ली हूँ। तो एक मैं आप लोगों को तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। इसे आप एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख लीजिएगा, महीनों तक आप इसे खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। तो ये बिल्कुल मार्केट की तरह नमक पारे बन के हमारी तैयार हो गई। तो आप लोग एक बार मेरे तरीक़ा से ज़रूर बनाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।